यानि कि आखिरी चंद्रग्रहन 28 अक्टूबर 2023 दिन शनिवार को शरत पूर्णिमा के दिन लगेगा चार राशिवालों की लगेंगी लोटरी, चार राशिवालों की पलटी किस्मत और चार राशिवालों को होगा भयंकर नुकसान उसको आज कि इस वीडियो में हम आपको 28 28 अक्टूबर दिन शनिवार को शरत पूर्णिमा के दिन लगने वाले चंद्रग्रहन साल 2023 के दूसरे, यानि कि आखिरी चंद्रग्रहन के बारे में समपून और सटीक जानकारी देने वाले हैं कि ये चंद्रग्रहन सभी बारह राशियों पर अपना किस प्रकार सभी बारह राशियों पर ये चंद्रग्रहन अपना अलग अलग प्रभाव डालेगा परंतु कौन कौन सी खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां हैं जिन पर ये चंद्रग्रहन अपना शुब प्रभाव डालेगा और साथ ही साथ किन राशियों पर ये चंद्रग्रहन अ 23 दिन शनिवार को शरत पूर्णिमा के दिन लगने वाला साल, 2000, 23 का दूसरा यानि की आखिरी चंद्रग्रहन, भारत में दिखाई देगा या नहीं, भारत में दिखाई देगा तो कहां कहां दिखाई देगा, कब दिखाई देगा, सूतक काल का सही समय, सूतक काल किस समय से, क इस समय तक लगेगा। बिल्कुल सठीक जानकारी देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही फायदेमंद वीडियो होगी पूरा वीडियो देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप स्किप ना करें। ये वीडियो आपके लिए अत्यंत लाबकारी और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो साबित हो सकती है। वीडियो शुरू करें। सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि भगवान भोलेनात जी का नाम लेकर वीडियो को लाइक कर दीजिए और सचे दिल से कमेंट्स बॉक्स में जय भोलेनात अवश्य लिखें। साल का आखरी चंद्रग्रहन जो की 28 अक्टूबर दिन शनिवार को शरद पूर्णिमा के दिन लगने जा रहा है। दोस्तों आपको बता दें साल का आखरी यानि की दूसरा चंद्रग्रहन 28 अक्टूबर 2023 दिन शनिवार को शरद पूर्णिमा के दिन लगेगा। साल के आखरी चंद्रग्रहन को भारत में भी देखा जा सकता है। भारत में दिखाई देगा ये चंद्रग्रहन जिसके चलते देश में सूतक काल मान्य होगा। चंद्रग्रहन का सूतक काल 9 घंटे पहले से ही शुरू हो जाता है। इसलिए चंद्रग्रहन के दौरान मंदिरों के कपाट को भी बंद कर दिया जाता है और किसी भी शुभ कार्यकी करने की मना ही होती है। आपको बता दें कि सूतक काल के नियमों का पालन ज़रूर करना सबसे पहले जानते हैं कि चंद्रग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। अब जानते हैं कि भारत में चंद्रग्रहन कितने बजे दिखेगा। कब लगेगा। यानि कि भारत में संपून जो चंद्रग्रहन का समय होगा वो चार घंटे 24 मिनट तक होगा। अगर ध्यान में आगया आप कुछ समझ में आगया या चंद्रग्रहन की जो शुरुवात होगी 28 अक्टूबर की रात 11 बच कर 30 मिनट से। अगर चंद्रग्रहन के सबसे महत्वपून और चंद्रग्रहन के चरमकाल की बात की जाए तो 29 अक्टूबर की रात 1 बच कर 5 मिनट से शुरू होकर 2 बच कर 24 मिनट पर खत्म होगा। यानि की 1 घंटे 19 मिनट का होगा। इसकी जो चरमकाल की बात की जाए वैसे तो चंद्रग्रहन का जो सही समय है वह 28 अक्टूबर की रात 11 बच कर 30 मिनट से 28 अक्टूबर की मध्य रात्री 2 बच कर 24 मिनट तक होगा। यह चंद्रग्रहन चार घंटे 24 मिनट तक रहेगा दोस्तों बात करें 28 अक्टूबर को लगने वाला चंद्रग्रहन का सूतक काल कब से मान्य होगा ध्यान से समझना आपको बता दे इस बार जो चंद्रग्रहन लगेगा वो 28 अक्टूबर की रात 11 बच कर 31 मिनट पर चंद्र ग्रहन लगने से 9 घंटे पहले सूतक काल लग जाता है तो इसकी कैलकुलेशन बैठेगी शाम 3 बचकर 28 मिनट से सूतक काल शुरू हो जाएगा सूतक काल की जो शुरूात होगी वे 28 अक्टूबर की शाम 3 बचकर 28 मिनट से सूतक काल मानने होगा सूतक काल के नियमों का पाल क्या करें गर्भवती महिलाओं को ग्रहन काल के दौरान घर के अंदर रहना चाहिए गर्भवती महिलाओं को चंद्रग्रहन के दौरान जागते रहना चाहिए और पूजा पाठ या मंत्रों का जाप करते रहना चाहिए ग्रहन समाप्थ होने के बाद चंद्रग्रहन के गर्भवती महिलाओं को चंद्रग्रहन के दौरान भोजन नहीं करना चाहिए क्योंकि ये वर्जित माना जाता है हलांकि भोजन करने से पहले वो एक काम कर सकती है कि जो भी आप भोजन करें उसमें एक तुलसी का पत्ता डालें या नहीं तुलसी का आपको पत्ता चंद्रग्रहन से पहले ही तोड़ कर रख लेना है जो भी खाना बनाए उसमें आपको तुलसी का पत्ता डाल देना है फिर आप भोजन ग्रहन करें ऐसा करने से चंद्रग्रहन का कोई भी अशुभ प्रभाव आपके उपर और आपके शिशु के उपर नहीं पड़ेगा हालां की गर्भवती महिलाओं को अपने बच्चे के स्वास्थे को लेकर ग्रहन कल के दौरान भोजन जरूर करना चाहिए बशर्ते आपको अपने खाने वाले भोजन में तुलसी का पत्ता डाल लेना है और ग्रहन काल के दौरान आप भगवान शिव के मंतरों का जाप करें निरंतर महामृतियुन जय मंतर का जाप करते रहें भगवान विश्णुजी के मंतरों का जाप करते रहें इससे आपके और आपके शिशु के उपर चंद्र ग्रहन का कोई भी अशुभ प्रभाव नहीं पड़ेगा, साथ ही साथ आपको तेज धार वाली वस्तुएं जैसी कैंची चाकू, पिन आदी के उपयोग से बचना चाहिए, इससे जन्मदोश हो सकता है और आपके शिशु प सभी बारह राषियों के बारे में विस्तार पूर्वक की 28, अक्टूबर 2023 दिन शनिवार को शरद पूर्णिमा के दिन लगने वाला साल 2020 का दूसरा यानी की आखिरी चंद्र ग्रहन, सभी बारह राषियों पर किस प्रकार प्रभाव डालने वाला है? इन सभी बारह राषि प्रवाणियों की वजहे से गुस्सा दिखाने की जगह आप शांत रहें। स्वास्थ्य में परेशानियों का आपको सामना करना पड़ सकता है। याद उसको इस लिस्ट में जो अगली राशी हैं। मिथुन राशी या दोस्तों मिथुन राशी वालों को बता दें कि यह ग्रहन आपके लिए शुब संकेत लेकर आ रहा है। इस लिए इस राशी के लोगों की खर्च में थोड़ी कटोती रहेंगी। भक्ति की और और अधिक ध्यान के इंद्रित करेंगे और मानसिक तनाव से बचेंगे। नौकरी या व्यापार में अच्छे परिणाम आपको मिलने के संकेत है। चिकित्सा मुद्दे के लिए सचेत रहने की आपको आवश्यक्ता है। धनलाब होगा। अगर आप ओम शब्द का उच्चारण करते हैं तो आपका मन शान्त रहेगा। या तो उसे इस लिस्ट में जो राशि हैं वे राशि है। सिंहराशी रिष्टों के लिए समय बहुत ही अच्छा है। व्यापार में सफलता मिलने के संकेत हैं और मामूली आर्थिक नुकसान के साथ वित्तिय और खर्च होने के संकेत हैं। नौकरी के लिए प्रयासरत है, तो उसमें आपको अवश्य ही सफलता मिलेगी, परिवार में सहयोग मिलेगा और आर्थिक रूप से सफलता मिलेगी, ग्रहन अच्छे प्रभाव आपके लिए सिंह राशिवालों लेकर आया है, व्यापार में लाब होगा, परिवार के सदस्य का आप ध्यान रखें, कार्यों में सफलता हासिल करेंगे, भगवान का अधिक से अधिक ध्यान करने से आपको लाभ मिलेगा, इस लिस्ट में जो अगली राश्य है वहर राश्य है, कन्या राश्य नौकरी में व्रिद्ध और स्थिरता आप प्राप्ट कर सकते हैं, साथ ही साथ आपका भाग्य और आर्थिक लाब मजबूत होगा जल्दबाजी में किये गए आप फैसलों से बचें और अपने आसपास के लोगों के साथ धैरे रखें इस राश्य के लोगों को परिश्रम अधिक करना पड़ेगा किन्तु आमदनी कम रहेंगी व्यर्थ के खर्चे कर कि इस चंद्र ग्रहन के प्रभाव से आपको धन प्राप्ति के संकेत मिल रहे हैं इसलिए बेफजूल के खर्चों से आप बचें स्वास्थ के क्षेत्र में हलके फुलके उतार चड़ाव आपके लिए संभव है किन्तु कोई बड़ी बीमारी होने का कोई भी संकेत नहीं ह साथ साथ घर परिवार में खुशनूमा माहौल रहेगा स्वास्थि का आप विशेश रूप से ध्यान रखें और पार्टनर की सेहत के प्रती भी आप थोड़ा सचेत रहें दोस्तों इस लिष्ट में जो अगली राशी है वो है व्रिष्चिक राशी व्रिष्चिक राशी वालों को बता दें अपने स्वास्थि और मानसिक तनाव का आप ध्यान रखें जीवन साथी के साथ वाद विवाद और मतभेद होने के संकेत है आर्थिक नुकसान होने के भी संकेत मिल रहे है इसलिए फिजुल के खर्चों को आप नियंत्रित करें इस वर्ग की भक्ती मे लीन होने की कोशिश करें सफलता आपको अवश्य मिलेगी इस दोरान आपके कार्य में बाधाएं उत्पन्न होंगी कैरियर में मुश्किलों का आपको सामना करना पड़ेगा वाद विवाद में आप फंस सकते हैं सावधान रहें माता पिता की भी सेहत बिगड सकती है इसलिए माता पिता की सेहत के प्रती थोड़ा सचेत रहें ये राशी हैं दोस्तों इस लिष्ट में जो अगली राशी है वो राशी है धनू राशी धनू राशी वालों को बता दें वाद विवाद से इस समय आपको बचना होगा और वाणी पर आपको नियंतरण रखना होगा खर्चों पर नियंतरण रखने की आवश्यक्ता है आर्थिक नुकसान होने के संकेत मिल रहे हैं शत्रूओं पर विजय प्राप्त होगी और सवस्थ लाब होगा जब दोस्तों में जो अगली राश्य हैं वो राश्य हैं मकर राश्य मकर राश्य वालों को बता दे अनपेक्षित प्रेम का संचार होगा आर्थिक लाब के लिए भी आपके लिए समय अच्छा है पार्टनर के साथ संबंध अच्छे रहेंगे धैर्य रखें और ध्यान रखें संतान के सुख की प्राप्ति होगी विद्या अध्ययन कर रहे लोगों को विद्या के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी आर्थिक स्थिती में सुधार आएगा नौकरी और व्यापार में सफलता हासिल करेंगे स्वास्थ्य संबंधित परेशानिया दूर होंगी इस दौरान आर्थिक पक्ष आपके लिए मजबूत बनेगा कार्यक्षेत्र में आपकी प्रशंसा होगी व्यापार में तरक्की मिलेंगी नई नई योजनाएं आप बनाएंगे जिसमें आपको सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी दोस्तों इस लिष्ट में जो अगली राशे है वो राशे है वो राशे है कुम्भ राशे दोस्तों कुम्भ राश्य वाले लोगों के लिए बता दें ये चंद्रग्रहन आपके लिए थोड़ा कष्ट प्रद साबित हो सकता है बिजनेस में हानी हो सकती है कोई भी काम समझदारी से करें वाहन को सावधानी से चलाएं सिर्दर्द से परेशानी हो सकती है सामंजस्य बना कर रखें अपने और अपने परिवार के अन्य सदस्यों के स्वास्थे का आप ध्यान रखें ग्रहन के दुष्प्रभाव से बचने के लिए आप भगवान बजरंग बली जी का ध्यान करें भगवान बजरंग बली जी के मंत्रों का जाप करें बचें और गलत फहमी को दूर करने के लिए समवाद करने का प्रयास करें कोट का चहरी के मामलों में अगर फंसे हुए हैं तो विजय प्राप्त होने के संकेत मिल रहे हैं भाग्यका आपको भरपूर साथ मिलेगा धन लाब होने के योग भी बन रहे हैं इस समय परिवार के आस्थे का आप विशेश ध्यान रखें दोस्तो आज के लिए इतना ही वीडियो को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद